जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सब? Good evening. आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है इस वीडियो के अंदर बताए जाएंगे, तो सबसे पहले ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें। देखो दोस्तों, आज बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा, पर्यटन स्थल से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। इन्हीं से संबंधित एग्जाम में हर बार एक दो एक क्वेश्चन आते हैं। तो मैं यहाँ पर आज तक जितने भी यूट्यूबर हैं उन्होंने किसी ने नहीं डाला था, तो हमारी टीम आपके लिए आज बहुत ही महत्वपूर्ण कुछ प्रश्न लेकर आई है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पहले शेयर कर दें, लाइक कर दें। तो ये आंसू जी सर, आंसू जी के ट्री के नाम से यूट्यूब है, अपनी टीम है, वहाँ पर हमारे वीडियो आते ही हैं। नौ बजे क्लास वहाँ पर होगी और आठ बजे ये क्लास शुरू हो गई है। तो सबसे पहले ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें। प्रश्न पत्र को तैयार मैंने किया है, तो शुरू करते हैं आज ये आज का ये पहला क्वेश्चन। बताओ कि पर्यटन में मंडलों में मेवाड़ सर्किट में शामिल जिला नहीं है। बताओ, उदयपुर, सिरोही, डूंगरपुर, राजसमंद कि मेवाड़ सर्किट में शामिल जिला नहीं है। बताओ भी कौन सा जिला शामिल नहीं है। कल काफ़ी विद्यार्थी जुड़े हुए थे, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो विद्यार्थी जुड़े हुए हैं वो वीडियो एक बार शेयर कर दें। उसके बाद बहुत ही ये महत्वपूर्ण टॉपिक है जो पर्यटन स्थल की दृष्टि से जितने भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं वो मैं आज आपको सारे यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दूंगा। तो जितने भी विद्यार्थी अभी जुड़े हुए हैं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें ताकि हमारे साथ काफ़ी लोग जुड़ जाएं। तब भी क्या है कि जब पढ़ाएंगे तब कुछ आनंद ही अलग आएगा। तो पर्यटन मंडलों में मेवाड़ सर्किट में शामिल जिला नहीं है, बताओ भी कौन सा जिला शामिल नहीं है? सिरोही या उदयपुर, डूंगरपुर या फिर राजसमंद। देखो मैं आपको बात बताता हूँ पर्यटन मंडलों में मेवाड़ सर्किट की हुआ क्या। देखो पर्यटन जो राजस्थान में जो पर्यटन आते हैं वो पर्यटन इनकी इनके लिए क्या कर रखा है हमने, अलग अलग राजस्थान में अलग अलग पर्यटन मंडल स्थापित कर रखे हैं, यानी सर्किट स्थापित कर रखे हैं। उसके अंदर क्या होता है कि कौन से भी क्षेत्र में जैसे आता है कोई पर्यटक आता है तो वो क्या करेगा, शाबाश सही उत्तर आपका बी उत्तर इसका सही होगा, सिरोही होगा। ठीक है, यानी इसका जिला होगा, जो जिला होगा वो कौन सा होगा, सिरोही होगा। देखो पर्यटन आते हैं अलग अलग, तो अलग अलग राजस्थान सरकार ने अलग अलग पर्यटन स्थल विभाग जो सर्किट थे वो स्थापित कर दिए, जिसके अंदर महत्वपूर्ण कौन कौन सी हैं। एक तो है जयपुर आमेर सर्किट, कौन सा है, जयपुर आमेर सर्किट, एक तो हो गया जयपुर आमेर सर्किट, और एक कौन सा हो गया मेवाड़ सर्किट, ये भी सबसे महत्वपूर्ण में आता है ये भी, और एक हो गया मरु सर्किट, मरु सर्किट। ये तीन सर्किट है वो सबसे महत्वपूर्ण सर्किट के अंदर आते हैं। तो इन्हीं से संबंधित जब प्रश्न मेवाड़ के अंदर, अब आपको पता ही है मेवाड़ के अंदर उदयपुर जिला शामिल है, डूंगरपुर आता है, राजसमंद आता है, कौन सा जिला शामिल नहीं होता है, सिरोही नहीं होता है। तो सिरोही कौन से में आएगा, सिरोही आता है माउंट आबू सर्किट के अंदर। कौन से में आता है? माउंट आबू सर्किट में। सिरोही जिला कौन से में आएगा? माउंट आबू सर्किट में। क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्रश्न बहुत ही कम बताए गए हैं यूट्यूब के ऊपर, तभी मैं आपके लिए कुछ अलग प्रश्न लेकर आया हूँ आज। तो इन प्रश्नों के माध्यम से यानी एग्जाम में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं वो मैं आज आपको यहाँ पर सारा कॉन्सेप्ट जो पर्यटन विभाग से संबंधित, पर्यटन उद्योग से संबंधित है, वो सारा मैं यहाँ पर बता दूंगा। तो इसका सही उत्तर होगा बी ऑप्शन सही होगा। और इनसे संबंधित जो टेलीग्राम है वो आपको मिल जाएगी। कहाँ पर मिलेगी ये टेलीग्राम? नहीं, इनकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। और टेलीग्राम चैनल है अपना जीके और गजानन्द वर्मा नाम से ही है, ठीक है। यहाँ पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी। उसके अलावा आज जिन विद्यार्थी ने नोट्स भेजे हैं हनुमानगढ़ से, सोनाल शेखावत ने, शेखावत जी ने भेजे हैं, तो उनके नोट्स मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा वीडियो के अंदर ज़रूर। तो इसका उत्तर आपको मैंने बता दिया, कौन सा उत्तर सही होगा, सिरोही सही हो जाएगा। और सिरोही कौन सी में आता है सर? सिरोही आता है भी माउंट आबू सर्किट में। तो माउंट आबू सर्किट के अंदर जो जिले आते हैं वो कौन कौन से आते हैं? एक तो देखो जो स्थान आता है वो आता है रणकपुर, रणकपुर, और रणकपुर के साथ आता है जालोर। रणकपुर के साथ कौन सा आता है? जालोर। ये दो स्थान आते हैं, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर कि राजस्थान में जनजातीय धार्मिक क्षेत्रों में कौन सा पर्यटन विकास चलाया जा रहा है? कि राजस्थान में जनजातीय धार्मिक क्षेत्रों में जो कौन सा पर्यटन विकास चलाया जा रहा है? एक नंबर बुद्ध सर्किट, तीर्थ सर्किट, मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट और हाड़ौती सर्किट। कौन सा उत्तर सही होगा इसका, जल्दी से बताओ। देखो बुद्ध सर्किट किससे है? बुद्ध सर्किट है वो मैं आपको बताता हूं कि बुद्ध सर्किट किससे है। राज्य सरकार चीन, जापान, श्रीलंका सहित दक्षिण एशिया के विभिन्न देशों के पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए इस सर्किट का विकास किया गया है। कौन सा कौन सा बुद्ध सर्किट के अंदर जो आएंगे वो आएंगे चीन से जो आते हैं पर्यटक बुद्ध सर्किट में, और जापान से जो आते हैं पर्यटक जापान, अमेरिका से जो आते हैं अमेरिका, अमेरिका हो गया, और श्रीलंका, श्रीलंका। यहाँ से जो पर्यटक आते हैं उनके लिए जिसकी स्थापना की गई है वो सर्किट कौन सा है? बुद्ध सर्किट है। हमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि राजस्थान में जनजातीय धार्मिक क्षेत्रों में कौन सा पर्यटन विकास चलाया जा रहा है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैं एक्स्ट्रा बातें बता रहा हूँ तो वही साथ साथ में नोट कर लिया करो, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखो हाड़ौती सर्किट है, हाड़ौती सर्किट के अंदर कोटा बूंदी, हाड़ौती क्षेत्र के अंदर आपको पता ही है कोटा बूंदी बारां झालावाड़ चार जिला आने है। तो ये हाड़ौती सर्किट को में शामिल किया गया, लेकिन जनजातीय धार्मिक क्षेत्र में कौन सा आता है? तो धार्मिक गुरु जी धर्म के अनुसार तीर्थ सर्किट हो सके नहीं, तीर्थ सर्किट नहीं होगा। मैं आपको बता दूंगा तीर्थ सर्किट कहाँ पर चलाया जा रहा है। इसका सही उत्तर होगा मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट, यानी तीन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। क्यों होगा? तीर्थ सर्किट है वो चलाया जा रहा है तीर्थ, जैसे पुष्कर अजमेर, पुष्कर कहाँ है? अजमेर में तीर्थ सर्किट चलाया जा रहा है पुष्कर अजमेर के अंदर। और वहां पर और भी जिले हैं, राजसमंद, राजसमंद अजमेर के पास में ही, और नाथ द्वारा कांकरोली तथा करौली के महावीर जी को शामिल किया गया कौन से स्थल में? तीर्थ सर्किट में। इनको लिखना एक बार। पुष्कर मैंने बता दिया, पुष्कर राजसमंद के नाथ द्वारा, नाथ द्वारा, नाथ द्वारा हो गया। उसके बाद कांकरोली, कांकरोली बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, सारे के सारे जितने भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर कर दूंगा मैं यहाँ पर। एक हो गया इसके अंदर करौली, तो करौली के अंदर जो महावीर जी का मंदिर है उसको शामिल किया गया है कौन से सर्किट में? तीर्थ सर्किट में। प्रश्न ऐसे भी पूछ सकता है मैं एग्जाम में कि तीर्थ सर्किट में कौन सा स्थान शामिल नहीं है, यानी एक पुष्कर दे देगा, एक नाथ द्वारा दे देगा, एक करौली का महावीर जी दे देगा, और उसके अलावा एक चौथा प्रश्न दे देगा आपको एक लिंगनाथ जी का मंदिर। तो कौन सा शामिल नहीं है तीर्थ सर्किट में? एक लिंगनाथ जी का मंदिर शामिल नहीं है। समझ गए आप? जल्दी से बताओ, समझ गए क्या? बताओ जल्दी से कमेंट कर कर। अब देखो मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट ये क्या है, इनको मैं बताता हूं कि भारत सरकार ने नहीं, राज्य ने जनजातीय क्षेत्रों में पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए, किसको आकर्षित करने के लिए? पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट का विकास किया गया है। कौन से का? मेवाड़ वागड़ धार्मिक, मेवाड़ क्षेत्र आवे कट्ठे चालू करी हुई, इसको चालू किया गया है उदयपुर, उदयपुर हो गया, डूंगरपुर, डूंगरपुर हो गया, बांसवाड़ा, इन तीन जिलों में इसे शामिल किया गया है। ठीक है, अगर हमें प्रश्न पूछ ले, ऐसे भी पूछ सकता है ये प्रश्न कि मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट में कौन सा जिला शामिल नहीं है, तो तीन जिले मैंने बता दिए हैं, उदयपुर हो गया, और कौन सा हो गया, डूंगरपुर हो गया, और कौन सा हो गया, बांसवाड़ा हो गया। ये तीन जिले हैं वो मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट में आते हैं। देखो एग्जाम में प्रश्न किसी प्रकार से पूछ सकता है, और मैं यहाँ पर व्याख्या सहित आपको बता रहा हूँ कि किस प्रकार से एग्जाम में प्रश्न पूछ सकता है। तो मैंने बता दिया, इसका सही उत्तर कौन सा होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, मेवाड़ वागड़ धार्मिक सर्किट। देखो मेवाड़ और वागड़ धार्मिक क्या नाम है? तीन नाम है, तो क्या जिला शामिल है? तीन जिला शामिल है। तीन जिले कौन कौन से हो गए? उदयपुर हो गया, डूंगरपुर हो गया और बांसवाड़ा। यहाँ पर पर्यटकों को क्या मिलेगा? बढ़ावा मिलेगा। तो ये प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में, तो इसको ध्यान में रखना आप भी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। सबसे महत्वपूर्ण बात है, अपने मैंने आपको रोजाना भी बताता हूँ, अंशु जी की ट्रिक, यहाँ पर रोजाना नौ बजे लाइव क्लास होती है, सभी वहाँ से ज्वाइन करें। टेस्ट सीरीज वहाँ पर चल रही है, उनके बहुत सारे वीडियो डाले हुए हैं, उन वीडियो को देखें आप, बहुत कुछ करवा रखा है। जो विद्यार्थी बोल रहे हैं सर नोट्स भेज दो, नोट्स भेज दो, नोट्स कहाँ पर देखोगे आप? उन वीडियो को देख लो, नोट्स बना लो खुद, किसी के नोट्स समझ में ऐसे नहीं आएंगे, आप उन वीडियो को देखो, नोट्स बन जाएंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन का उत्तर बताओ भी, पर्यटन मंडलों में मेवाड़ सर्किट में शामिल जिला नहीं। अच्छा ये तो करवा दिया, आगे चलना था।
ठीक है, अब ये बताओ, राजस्थान में प्रमुख पर्यटन स्थलों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? बताओ, राजस्थान में प्रमुख पर्यटन स्थलों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? दो में, चार में, तीन में, पाँच में। गुरु जी इसो भी प्रश्न हो सकेगी, हाँ कैसा भी प्रश्न हो सकता है। प्रमुख पर्यटन स्थल पूछे हैं तो प्रमुख पर्यटन स्थलों की अगर बात करें तो वो है, इसका सही आंसर होगा, क्या बता रहे हो आप सभी? ठीक है, तीन नंबर होगा, सी सी सी, ठीक है, तीन नंबर हो जाएगा। तीन तो बताओ गुरु जी कौन सा कौन सा है राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थल? तो जो प्रमुख पर्यटन स्थलों को जितने भागों में विभाजित किया है वो कौन कौन सी हैं? पर्यटन स्थल तो बहुत है, लेकिन पर्यटन स्थलों को विभाजित किया है वो कौन कौन सी हैं? तो देखो इसका आंसर कौन सा हो गया, तीन नंबर। और इसके अंदर आता है ऐतिहासिक, ऐतिहासिक स्थल, ऐतिहासिक स्थल। जो भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने क्षेत्र में भी, जहाँ से भी, जैसे कल बाड़मेर से जुड़े थे, आज हनुमानगढ़ से जुड़े हुए हैं। जो भी आपको नोट्स भेजने हैं, जो भी नोट्स भेजना चाहता है वो आपके मैंने बता ही दिया था कल वाले वीडियो के अंदर, और आज डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको नंबर मिल जाएंगे, वहाँ से आप व्हाट्सअप कर देना। तो राजस्थान में प्रमुख पर्यटन स्थलों को एक तो हो गया ऐतिहासिक और एक हो गया भौगोलिक। भौगोलिक, भौगोलिक को अपने दूसरे शब्दों में कह सकते हैं प्राकृतिक। प्राकृतिक क्या है गुरु जी? प्राकृतिक जैसे माउंट आबू सिरोही के अंदर है, गुरु शिखर जो चोटी है, गुरु शिखर राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी है, आपको पता ही है गुरु शिखर। अब गुरु शिखर प्राकृतिक रूप से ही है, कहीं बनाई थोड़ी जागे कहाँ पर एक पर्वत बना देवा, तो वो प्राकृतिक के अंदर आते हैं। ठीक है, ऐतिहासिक के अंदर कौन कौन से आते हैं? ऐतिहासिक के अंदर जैसे चित्तौड़गढ़ का किला बना दिया, कुंभलगढ़ का किला बना दिया, हवा महल बना दिया, जंतर मंतर बना दिया, ये कौन से आते हैं? ऐतिहासिक आते हैं। हवा महल, हवा महल, तो ये आते हैं ऐतिहासिक। अब तीसरा कौन सा हो गया? तीसरा हो गया धार्मिक पर्यटन स्थल, धार्मिक पर्यटन स्थल। ये तीन भागों में इसे विभाजित किया गया है। राजस्थान में प्रमुख पर्यटन स्थलों को बात करें तो कितने भागों में विभाजित हो गया? तीन भागों में हो गया। तो ऐतिहासिक बता दिया आपको, ऐतिहासिक के अंदर जैसे हवा महल है, जंतर महल, जंतर मंतर है, आमेर का किला है, जयगढ़ का किला है, ये जो ऐतिहासिक जिनको बनाए हैं इतिहास के अंदर, जिनको राजा महाराजों ने बना कर गए हैं, जिन्हें हम आज पढ़ रहे हैं, तो वो कौन से हो गए? ऐतिहासिक हो गए। भौगोलिक प्राकृतिक वाले मैंने आपको उदाहरण दे दिया। और धार्मिक, धार्मिक के अंदर कौन कौन से आएंगे? धार्मिक के अंदर देख लो, करणी माता का मंदिर, करणी माता का मंदिर, करणी माता के मंदिर, करणी माता के मंदिर का आधुनिक स्वरूप किसने दिया था? कमेंट कर कर बताओ जल्दी से कि करणी माता के मंदिर का आधुनिक रूप किसने दिया था, यानी आधुनिक निर्माण किसने करवाया था करणी माता के मंदिर का। जितने भी मंदिर हैं वो कौन से हो जाएंगे? जैसे एकलिंगनाथ जी का मंदिर बप्पा रावल जी ने बनवाया था, एकलिंगनाथ जी का मंदिर उदयपुर के अंदर है, कैलाशपुरी गांव उदयपुर में। तो ये कौन से स्थल हो गए? ये धार्मिक स्थल हो गए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
सुमेलित करो। देखो ये जितने भी हैं वो पर्यटन विभाग द्वारा आयोजित प्रमुख मेले हैं ये, यानी पर्यटन, क्योंकि बात अपने पर्यटन स्थल से कर रहे हैं तो पर्यटन विभाग के द्वारा ये आयोजित होते हैं तो मेले। तो पुष्कर मेला किस माह होता है, मीरा महोत्सव कब होता है, अलवर महोत्सव किस माह में होता है, मेवाड़ महोत्सव किस माह में होता है, बताओ भी सारे के सारे। इसमें आप सुमेलित करना है, कौन सा उत्तर सही होगा बताओ। देख रहा हूं मैं सभी को। पुष्कर मेला, पुष्कर मेला लगता है नवंबर के अंदर। कब लगता है अभी? नवंबर में पुष्कर मेला, पुष्कर अजमेर में स्थित है। मीरा महोत्सव, मीरा महोत्सव कहाँ का है भाई? चित्तौड़गढ़ का है। ये लगता है अक्टूबर के अंदर। कब लगता है? अक्टूबर के अंदर। अलवर महोत्सव, अलवर महोत्सव अलवर के अंदर फरवरी माह में लगता है। कब लगता है? फरवरी माह में। अब बच गयो मेवाड़, मेवाड़ के लिए साइड में रह गयो, मेवाड़ आ गयो। मेवाड़ कहाँ पर होगा? अप्रैल के अंदर हो जाएगा। मेवाड़ कहाँ पर होगा? अप्रैल में। तो देख लो एक नंबर के अंदर दो है, फिर दो नंबर के अंदर तीन आ गया, दो तीन किसमें दिखाई दे रहे हैं? दो तीन एक चार, ये हो गए सारे के सारे, यानी इसका द उत्तर है वो सही होगा आपका। ठीक है, अब याद रख लेना इन्हें। कुछ बार क्या होता है, हमें सभी को पता होता है पुष्कर मेला कहाँ लगता है, अजमेर में लगता है, मीरा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, चित्तौड़गढ़ में मनाया जाता है। तो एग्जाम में हमें प्रश्न पूछ सकता है वो इस प्रकार से भी कि मीरा महोत्सव किस माह बनाया जाता है, फिर दिक्कत हो जाएगी। तो मीरा महोत्सव मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? अक्टूबर के अंदर मनाया जाता है। मेवाड़ महोत्सव कब मनाया जाता है? अप्रैल के अंदर मनाया जाता है। तो आपको कमेंट कर कर ये बताना है हल्दी घाटी महोत्सव कब मनाया जाता है। जो वीडियो देख रहे हैं ना उन्हीं को मैं पूछ रहा हूँ, बाकी जो बाद में नहीं देख रहे हैं, कोई वीडियो देखकर चला जाता है, छोड़कर चला जाता है, हमें कोई मतलब नहीं है। आपका काम पढ़ना है, बस पढ़ते रहो, हमारा काम पढ़ाना है। यहाँ पर बहुत अच्छा मैटर देते रहेंगे हम आपको। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहना बस। तो कमेंट के अंदर एक प्रश्न ये भी बताना है, हल्दी घाटी महोत्सव कब मनाया जाता है। जो भी सही उत्तर बताता है कमेंट के अंदर, मैं उसका कमेंट क्या कर देता हूँ, पिन कर देता हूँ। कुछ एक विद्यार्थी कमेंट के अंदर एक या दो क्वेश्चन नहीं बता पाते तो मैं उनके जितने आठ क्वेश्चन उसने बताए हैं तो मैं उसके नौ और दस के उत्तर उसके अंदर दे देता हूँ, तो आप वहाँ से भी देख लेना। विद्यार्थियों ने बताए हैं उत्तर, क्योंकि आप देख तो लेते हो लेकिन उत्तर नहीं। जब मैं प्रश्न पूछता हूँ तो उन प्रश्नों को आप खोजो, खोज कर उनके उत्तर बताओ मुझे, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न मैंने क्या पूछा है, हल्दी घाटी महोत्सव, हल्दी घाटी महोत्सव कब मनाया जाता है, यानी कब मनाई जाए हल्दी घाटी महोत्सव। प्रताप को संबंधित याद आ जाएगा था ना, प्रताप को देख लेना, महाराणा प्रताप। आगे वाला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महत्व का मंदिर किसे घोषित किया है? ब्रह्मा जी का मंदिर, एकलिंगनाथ जी का मंदिर, तनोट माता का मंदिर, रणकपुर जैन मंदिर। बताओ।
केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महत्व का मंदिर किसे घोषित किया है? वो जो केंद्र सरकार और के लफड़ू है, बिल्कुल लफड़ू है, क्योंकि केंद्र सरकार ने कर दिया, राज्य सरकार की तो बात अलग है, अगर केंद्र सरकार कर देती है फिर देख तो होता क्या है। तो केंद्र सरकार ने जब उस मंदिर को राष्ट्रीय महत्व का मंदिर घोषित किया है तो महत्वपूर्ण प्रश्न तो हो गया, और ये पर्यटन विभाग की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हो गया। तो कौन सा मंदिर है अभी? एकलिंगनाथ जी का मंदिर है, आपको बताया ही था मैंने अभी, कैलाशपुरी उदयपुर के अंदर है, जिसका निर्माण बप्पा रावल ने करवाया था। तनोट माता का मंदिर बीएसएफ के जवानों की देवी, थार की वैष्णो देवी जिसे कहते हैं, ठीक है, इनका मंदिर बाड़मेर के अंदर है। रणकपुर जैन मंदिर पाली के अंदर स्थित है, अपनी स्थापत्य कला के कारण बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है रणकपुर जैन मंदिर। उसके अलावा बच गया कौन सा? ब्रह्मा मंदिर, एकमात्र मंदिर है ना राजस्थान के अंदर ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर भारत में या, या वो आप कमेंट करके बताना कि विश्व में भी है या नहीं है। ये ये राजस्थान में तो एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर है, जैसे विभीषण जी का मंदिर है, लक्ष्मण जी का मंदिर है, कुछ एक मंदिर है जो एकमात्र मंदिर है। तो केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महत्व का मंदिर घोषित किया है ब्रह्मा जी के मंदिर को। देखो, केंद्र सरकार के भारतीय पुरातात्विक विभाग सर्वेक्षण, भारतीय पुरातात्विक पुरातात्विक विभाग, भारतीय पुरातात्विक विभाग विभाग ने जगत पिता किसको कहा जाता है? ब्रह्मा जी को। ब्रह्मा जी को जो मंदिर है पुष्कर अजमेर में, उसे राष्ट्रीय महत्व का मंदिर घोषित किया है। किसने? केंद्र सरकार ने, भारतीय पुरातात्विक विभाग ने। और कल वाले वीडियो में मैंने बताया था सभ्यता वाले में, भारतीय पुरातात्विक विभाग का जनक अगर पूछ ले कि भारतीय पुरातात्विक विभाग का जनक अगर हमें पूछ ले तो वो कौन है? अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर कनिंघम है, अलेक्जेंडर कनिंघम। ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, बस मैं आपको बताता रहूँगा। आप वीडियो के अंदर वीडियो कैसा लग रहा है ये भी आप मुझे बताएँ। आगे भी वीडियो आपके लिए ऐसे ही जो कॉन्सेप्ट वाले जो क्वेश्चन आज तक आपको किसी ने नहीं करवाए हैं यूट्यूब के ऊपर, वो मैं आपको यहाँ पर करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महत्व का मंदिर, इसका उत्तर सही कौन सा हो जाएगा? ब्रह्मा मंदिर हो जाएगा। और इनकी जो पीडीएफ है, जिसको पीडीएफ चाहिए वो आपको Gk Gajanandverma इसी नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लें। काफ़ी नोट्स भी वहाँ पर डाले हुए हैं, वो नोट्स भी आप पढ़ लें। रोजाना कॉन्सेप्ट, और जो विद्यार्थी नोट्स भेजता है वो इसी टेलीग्राम चैनल पर भेजे भी जाते हैं और यहाँ पर भी दिखाया जाएगा। तो आज हनुमानगढ़ से हमारे साथ जुड़े हुए हैं काफ़ी विद्यार्थी, तो उनको मैं यही कहूँगा जो और भी देख रहे हैं वो नंबर मैंने आपको बताए हुए हैं, वो मुझे नोट्स भेज दे। आगे वाला क्वेश्चन है, राजस्थान में मरु त्रिकोण किससे संबंधित है? बताओ भाई, राजस्थान में मरु त्रिकोण किससे संबंधित है? राजस्थान राज्य में मरु क्षेत्र विकास से, जल की कमी वाले क्षेत्र से, मरुस्थल को बढ़ने से रोकने के लिए। बताओ किससे संबंधित है राजस्थान में मरु त्रिकोण किससे संबंधित है? बताओ, मैं आप देखूं आपके कमेंट सारे।
राजस्थान में मरु त्रिकोण राज्य ने, राज्य में है, यहाँ पर नहीं हो गया। राज्य में मरु क्षेत्र विकास से, जल की कमी वाले क्षेत्र से, मरुस्थल को बढ़ने से रोकने के लिए। बताओ भाई। अब देखो चार नंबर है, इनमें से कोई नहीं। देखो इन्हीं से संबंधित है बात, अपने पर्यटन स्थल की चल रही है तो इनमें से पर्यटन वाला तो नाम ही नहीं है, नाम नहीं है तो इनमें से कोई नहीं, नहीं होगा। जो सी ऑप्शन बता रहे हैं मरुस्थल को बढ़ने से रोकने के लिए, ये नहीं होगा। मरुस्थल को बढ़ने से रोकने के लिए मरु त्रिकोण है वो पर्यटन विकास से संबंधित है। किससे संबंधित है? पर्यटन विकास से संबंधित है। पर्यटन विकास, जो मरु त्रिकोण है वो पर्यटन विकास से संबंधित है। मरु त्रिकोण को डेजर्ट ट्रायंगल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Desert triangle. Desert, desert का अर्थ क्या होता है? सूखा भी होता है, डेजर्ट का अर्थ शराब भी होता है। टाइम हो रही होगी अब तो फिलहाल लॉकडाउन चलना आ रही है, ऐसे ही मजाक कर रहा हूँ। देखो डेजर्ट ट्रायंगल भी कहा जाता है मरु त्रिकोण को। क्या कहा जाता है? डेजर्ट ट्रायंगल भी कहा जाता है। तो राजस्थान में मरु त्रिकोण अगर हमें पूछ ले किससे संबंधित है तो मरु त्रिकोण होगा, किससे संबंधित होगा? पर्यटन विभाग से संबंधित होगा। देखो मरु पर्यटन से संबंधित और अगर बात करें कि मरु पर्यटन से महत्वपूर्ण बातें और कौन सी है, मरु पर्यटन ये राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र में चलाया गया है। मरु त्रिकोण क्षेत्र किस किस क्षेत्र में चलाया गया? पश्चिमी क्षेत्र के अंदर चलाया गया। तो पश्चिमी क्षेत्र के अंदर जब बात करें कि मरु त्रिकोण में कितने जिले शामिल हैं, तो मरु त्रिकोण के अंदर बीकानेर, मरु त्रिकोण में कौन कौन से हैं? बीकानेर, बीकानेर के बाद जैसलमेर, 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 बाड़मेर, बाड़मेर और जोधपुर, चार जिले शामिल हैं। मरु त्रिकोण में कौन कौन से जिले शामिल हैं? बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर, जिसको डेजर्ट ट्रायंगल भी कहा जाता है। तो राजस्थान में मरु त्रिकोण का संबंध किससे है? तो इसका ऑप्शन होगा चार इनमें से कोई नहीं, यानी कि किससे है? पर्यटन से है, पर्यटन विकास से, पर्यटन विकास से। ठीक है, इसका उत्तर सही होगा चार नंबर ऑप्शन। राजस्थान में पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब की गई? बताओ। 10 अप्रैल 1975, 12 मार्च 1980, 1 अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी, 15 मार्च 1981। बताओ भाई। इसका उत्तर सही होगा, बिल्कुल बिल्कुल सही जा रहे हो आप सभी, कि राजस्थान में पर्यटन बढ़ावा देने के लिए राजस्थान में 1 अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी यानी 3 नंबर इसका उत्तर सही होगा। कौन सा उत्तर सही होगा? 3 नंबर, 1 अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी। उन्नीस सौ उन्यासी को राजस्थान पर्यटन विकास निगम, राजस्थान राजस्थान पर्यटन पर्यटन विकास निगम की स्थापना की गई थी, जिसे क्या कहते हैं? R T D C, R T D C, R T D C. इसकी स्थापना कब की गई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी को की गई थी। गुरुजी और ऑप्शन दे रहा क्या हूँ संबंधित खास बात, इनसे संबंधित आज कोई खास बात नहीं है, बाकी वीडियो में बताई जाती है इनसे संबंधित। आज जल्दी में वीडियो बनाया था तो उसकी वजह से इनसे संबंधित ये तारीखें ऐसी लिखी गई है, तो मैं आपको बता देता हूँ। फिर भी एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी, एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी को राजस्थान में पर्यटन विकास निगम की स्थापना की गई थी। एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी, जिसे आर टी डी सी भी कहा जाता है, आर टी डी सी। लेकिन अगर हमें पूछ ले, एक और मैं यहाँ से बता देता हूँ आपको कि अगर हमें पूछ ले कि राज्य में पर्यटन से संबंधित गतिविधियों के संचालन हेतु पर्यटन विभाग की स्थापना कब की गई थी, ये तो पर्यटन निगम हो गया, पर्यटन विभाग की स्थापना कब की गई थी ये भी आप लिख लेना। पर्यटन विभाग की स्थापना, पर्यटन विभाग की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में पर्यटन विभाग की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान पर्यटन विकास निगम यानी आर टी डी सी की स्थापना है वो एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी को की गई थी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं आगे वाले क्वेश्चन पर। राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा जैसलमेर पतंग महोत्सव का आयोजन किस माह किया जाता है? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। बताओ भाई, जैसलमेर पतंग महोत्सव का आयोजन किस माह किया जाता है? जनवरी में किया जाता है या फिर फरवरी में या फिर मार्च में या अप्रैल में? पतंग महोत्सव देखो याद किया रखा। अब देखो मकर संक्रांति को त्योहार आवे चौदह जनवरी को, ठीक है, मकर संक्रांति के त्योहार को ऊपर आप पतंगा कौन उड़ाओगे? अब जनवरी को नहीं है, जनवरी का ना बाजू, ए ऑप्शन नहीं होगा इसका, बी ऑप्शन सही होगा फरवरी। जनवरी के बाद में जब जैसे जैसे थोड़ी थोड़ी सर्दी कम होती जाती है जनवरी के बाद में, तो फरवरी के अंदर ये महोत्सव मनाया जाता है जैसलमेर के अंदर, जिसको कहा जाता है पतंग महोत्सव। कब आयोजित होता है? फरवरी के अंदर आयोजित होता है। कहाँ पर आयोजित होता है? जैसलमेर के अंदर आयोजित होता है। यानी हमें ऐसे भी पूछ सकता है कि पतंग महोत्सव कहाँ पर आयोजित होता है, तो पतंग महोत्सव कहाँ पर आयोजित होता है? जैसलमेर में। और कौन से माह में आयोजित? जो दूसरे माह में यानी कि फरवरी में ये आयोजित होता है। बहुत ही अच्छे कि कल काफ़ी विद्यार्थी जुड़े हुए थे, आज भी उन्हीं से ज़्यादा जुड़े जुड़े हुए भी हैं। तो मुझे भी बहुत खुशी मिलती है कि आज इतने लाइव चल रहे हैं हमारे, क्योंकि मैं साथ साथ में देख नहीं सकता दूसरी साइड में। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जो मैसेज भेजने, मेरा मैसेज सीन हो रहा है कि सभी का हो रहा है, मेरे पास में जो बैठे हुए हैं वो आपको जवाब दे रहे हैं, ठीक है। कमेंट के अंदर जो जवाब आ रहे हैं ना बीच बीच में, वो मेरे पास में बैठे हुए हैं, मेरी टीम है वो आपको जवाब दे रही है।
तो राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा जैसलमेर पतंग महोत्सव फरवरी में हो गया, ठीक है, फरवरी के अंदर जैसलमेर के अंदर ही बनाया जाता है। अगर हमें पूछ ले थार महोत्सव कहाँ का है, थार महोत्सव बाड़मेर का है। कहाँ का है भाई? थार महोत्सव बाड़मेर का है। थार महोत्सव बाड़मेर का हो गया। मेवाड़ में महोत्सव कहाँ का है? मेवाड़ महोत्सव मेवाड़, मेवाड़ के अंदर मुख्य जिला कौन सा आता है? उदयपुर। मेवाड़ महोत्सव कहाँ का है? उदयपुर का है। उसके अलावा महोत्सव ग्रीष्म महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ग्रीष्म महोत्सव जयपुर का है। ग्रीष्म महोत्सव कहाँ का है? जयपुर का, मई जून में आयोजित होता है। ग्रीष्म महोत्सव कहाँ मनाया जाता है भाई? ग्रीष्म महोत्सव जयपुर का है, जो मई और जून में आयोजित होता है। ये सारे जितने भी महोत्सव है ये राजस्थान पर्यटन विभाग के द्वारा ही आयोजित होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे अलवर महोत्सव अलवर में मनाया जाता है, बूंदी महोत्सव बूंदी में मनाया जाता है, सर्द सर्द महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? सर्द, सर्द क्रांति में संबंधित मैं बात को बताइए कि अंग्रेजों ने अपना मुख्यालय कहाँ लेकर चले गए थे? माउंट आबू सिरोही के अंदर लेकर चले गए थे। क्यों लेकर चले गए थे? क्योंकि राजस्थान के अंदर गर्मी बहुत पड़ती थी, इसलिए वो क्या करते थे, छः माह कहाँ रहते थे? अजमेर में, और छः माह कहाँ चले आते थे? माउंट आबू के अंदर। तो सर्द महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? माउंट आबू सिरोही के अंदर मनाया जाता है। अगर हमें पूछ ले कि सर्द महोत्सव किस महीने में मनाया जाता है, तो सर्दियाँ शुरू हो जाए चौखी चौखी कौन से महीना में हो जाए? अभी दिसंबर में शुरू हो जाए, तो सर्द महोत्सव दिसंबर में मनाया जाता है, ठीक है। मारवाड़ महोत्सव जोधपुर के अंदर मनाया जाता है। ग्रीष्म महोत्सव माउंट आबू, माउंट आबू के अंदर भी मनाया जाता है जून के अंदर, और ग्रीष्म महोत्सव जयपुर में भी मनाया जाता है मई जून के अंदर, जिसको कहा जाता है। जयपुर वाले को याद रखना, थोड़ा कॉन्सेप्ट आप बाद में कमेंट करो कि ग्रीष्म महोत्सव सर एक सिरोही में भी मनाया जाता है माउंट आबू के अंदर, तो ग्रीष्म महोत्सव समर फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है जयपुर वाला। किस नाम से जाना जाता है? Summer festival. और एक ग्रीष्म महोत्सव कहाँ का है? माउंट आबू सिरोही का है, ठीक है। इसका ऑप्शन है वो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फरवरी के अंदर आयोजित किया जाता है कौन सा? जैसलमेर पतंग महोत्सव जैसलमेर के अंदर आयोजित होता है। चलते हैं आगे वाले क्वेश्चन पर। गोल्डन ट्रायंगल किससे संबंधित है? हीरा व्यापार से, सोने के व्यापार से, नशीले पदार्थ थे, या फिर इनमें से कोई नहीं? बताओ गोल्डन ट्रायंगल किससे संबंधित है? बताओ भी। देखो गोल्डन को अर्थ सोने, गोल्डन को अर्थ यह ना सोच लियो सोनो है तो सोने के व्यापार से हो गया, नहीं, सोने के व्यापार से नहीं होता है गोल्डन। गोल्डन ट्रायंगल है वो उसका जो संबंध है वो है पर्यटन से। किससे अभी? पर्यटन से है। तो इनमें से पर्यटन दिखाई देने रही होगा हम कौन से तीनों ऑप्शन आप कौन नहीं, तो इनमें से कोई नहीं। गोल्डन ट्रायंगल है वो किससे संबंधित है? पर्यटन से संबंधित है, यानी इसका उत्तर कौन सा होगा? चार नंबर, इनमें से कोई नहीं होगा। अब देखो पर्यटन से संबंधित मैं आपको बात बताता हूँ कि गोल्डन ट्रायंगल का संबंध है वो पर्यटन विभाग से हो गया। वर्तमान में देश में आने वाला हर तीसरा विदेशी पर्यटक राजस्थान में आता है। जैसे ये से मान लो ये अपना राजस्थान है, ठीक है, और एक साइड में ये ओ बना दियो मैं ये भारत, यहाँ मान लियो भारतीय है, जगह को नहीं। अब देखो भारत के में आया तीन विदेशी पर्यटक और तीना में एक इकट्ठा होगा अपने राजस्थान में आओगे। वाह क्या बात है। यानी देखो हर तीन व्यक्ति आने रहे, तीन व्यक्ति के अंदर एक राजस्थान के अंदर आने रही हो, कितनी बढ़िया बात है। देखो राजस्थान से संबंधित जो लोगो है वो क्या चलाया गया था, मैं आपको यहाँ से बताता हूँ। पधारो मारे देश, ये बताओ पधारो मारे देश कब शुरू किया गया था? पधारो माहारे देश। देखो भाषा, आपकी भाषा बहुत ही महत्वपूर्ण है जी। मैं बीच बीच में बागड़ी बोलने आ रही हूँ अब, तो भाषा तो भाषा ही रहेगी। आपनो राजस्थान है निरालो ही है, अलग ही राजस्थान है। तो पधारो मारे देश उन्नीस सौ तिरानवे में कब किया गया था? इसे उन्नीस सौ तिरानवे में लॉन्च किया गया था। बिंगे बाद में के काम करियो, वो कब तक रहो? दो हज़ार सात तक रहो। पधारो मारे देश दो हज़ार सात तक ही रहो, ठीक है। पधार गया पधारो मारे देश उन्नीस सौ तिरानवे दो हज़ार सात में। दो हज़ार सात बाद में दो हज़ार आठ में रखिए, इनको नाम के रख दियो। दो हज़ार आठ में इसका नाम रखा था कलरफुल राजस्थान, कलरफुल राजस्थान। देखो कितो सुनो नाम रखियो, कलरफुल राजस्थान, कलर और फूल राजस्थान। दो हज़ार आठ के बाद दो हज़ार सोलह, आठ दूनी सोलह ना गुरुजी मार तो सोलह दूनी आठ हुए तो उल्टी बुद्धि यार काम ना करो। दो हज़ार सोलह का मा आठ साल बाद में के काम करियो, इंगो के काम करियो, बोलियो के ओ नाम सुनो कोनी कलरफुल राजस्थान, अठा इयां लगा दियो न जाने क्या दिख जाए, न जाने क्या दिख जाए। वो कद दियो? दो हज़ार सोलह में। न जाने क्या दिख जाए ये दो हज़ार सोलह में दिया था। अब स्लोगन सारा लॉन्च कर दिया, लेकिन आपको ये बताना है कि वापिस से यानी दोबारा पधारो मारे देश इसे कब स्टार्ट किया गया था। यानी अब आपने जो को न जाने क्या दिख जाए ये नहीं है, अब अपना क्या है भी, अब है वो है जो पधारो मारे देश, पधारो माहारे देश। तो ये कब इसे लॉन्च किया गया था, वापस इसे कब से स्टार्ट किया गया था, ये कमेंट कर कर जरूर बताएं आप। और उसके अलावा यहाँ से मैं बता देता हूँ, पर्यटन विभाग की दृष्टि से हमारे जो विदेशी पर्यटक आते हैं तो राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार भी अपने राजस्थान ने जीता है। राष्ट्रीय, नोट कर लेना इसे साथ में कॉपी के अंदर, मैं आराम से बोल रहा हूँ। राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार, पर्यटन पुरस्कार किसने जीता है? राजस्थान ने जीता है। कब जीता था? देखो यह पुरस्कार राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने दिया था। किसने दिया था? प्रणब मुखर्जी ने, प्रणब मुखर्जी ने दिया था। कब दिया था? यह विज्ञान भवन कहाँ है? दिल्ली के अंदर। तो अठारह सितंबर दो हज़ार पंद्रह को, अठारह 18 सितंबर 2015 को, 18 सितंबर 2015 को राजस्थान की पर्यटन राज्य मंत्री उस वक्त थे कृष्णेंद्र कौर यानी दीपा को दिया गया था। तो हमें अगर पूछ ले कि राजस्थान ने क्या पर्यटन पुरस्कार, राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार जीता है, हाँ गुरुजी बिल्कुल जीते हुए। प्रणब मुखर्जी दियो कठे होयो के विज्ञान भवन दिल्ली के अंदर जो पुरस्कार जो विज्ञान भवन दिल्ली के अंदर आयोजित आयोजित होता है पर्यटन विभाग की दृष्टि से, तो ये 18 सितंबर 2015 को हमें राजस्थान के अंदर कृष्ण कृष्णेंद्र कौर यानी दीपा को दिया गया था। तो गोल्डन ट्रायंगल का संबंध किससे है? पर्यटन विभाग से संबंधित है। और कमेंट कर कर जरूर बताएँ कि पधारो हमारे देश कब से शुरू किया गया था, पधारो हमारे देश कब से शुरू किया गया था, ये स्लोगन वापिस। उसके बाद रणथंभौर सर्किट में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं है? टोंक, रणथंभौर, सवाई माधोपुर, भरतपुर। बताओ भी। आगे वाला क्वेश्चन आ गया कि रणथंभौर सर्किट में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं है? तो रणथंभौर सर्किट के अंदर मैं आपको बताऊं टोंक जिला सम्मिलित है, रणथंभौर सम्मिलित है, सवाई माधोपुर सम्मिलित है, तो पास में ही तो है लेकिन भरतपुर सम्मिलित नहीं है। रणथंभौर सर्किट में भरतपुर जिला सम्मिलित नहीं है। इसका उत्तर होगा 4 नंबर सही आंसर होगा। तो गुरुजी भरतपुर कौन सा के अंदर आवे? भरतपुर भरतपुर में ही आओगे, भरतपुर सर्किट में आता है भरतपुर। अगर हमें पूछ ले भरतपुर कौन से सर्किट में आता है तो भरतपुर सर्किट के अंदर ही आता है। उसके अलावा भरतपुर के अंदर और कौन सा आता है? धौलपुर जिला भी आता है, धौलपुर जहाँ पर सबसे पहले क्या होता है? सूर्य उदय होता है। तो भरतपुर सर्किट के अंदर भरतपुर है, डिंग है, धौलपुर है, ये आते हैं। और रणथंभौर सर्किट है उसके अंदर टोंक, रणथंभौर, सवाई माधोपुर, ये जिले शामिल हैं, ये तीन जिले शामिल हैं। अलग अलग सर्किट बनाए हैं, वो मैंने पहले ही क्वेश्चन में आपको बताया था। तो ये सर्किट भी पूछ सकता है कि ऐसे पूछ सकता है कि ढूंढाड़ सर्किट में कौन सा जिला शामिल नहीं है। तो ढूंढाड़ के अंदर मैं बता देता हूँ आपको, जयपुर है, जयपुर है, आमेर है, सामोद, रामगढ़, दौसा, आभानेरी, ये सारे किस में आते हैं? ढूंढाड़ सर्किट के अंदर आते हैं। ठीक है, दौसा ढूंढाड़ सर्किट में आएगा, रणथंभौर सर्किट में नहीं आएगा। दौसा कौन से में आएगा? ढूंढाड़ सर्किट के अंदर आएगा। और अलवर वाला, अलवर, सिलीसेढ़, सरिस्का, ये अलवर सर्किट अलग से है। भरतपुर सर्किट है, भरतपुर सर्किट के अंदर भरतपुर है, धौलपुर है, वो अलग अलग से है। इन्हीं से संबंधित जब भी आपको कोई पीडीएफ की इनसे संबंधित जितने भी हाथ, ये जितने भी सर्किट हैं, ये जितने भी सर्किट हैं वो मैं इनकी सभी की एक पेज पर लिख कर सभी का मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा अपने चैनल के ऊपर, वहाँ से आप देख लेना। तो रणथंभौर सर्किट में कौन सा जिला शामिल नहीं है, तो इसका उत्तर कौन सा हो जाएगा? भरतपुर। भरतपुर किस में आता है? भरतपुर सर्किट के अंदर आता है। आगे वाला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा धार्मिक पर्यटन स्थल नहीं है?
देलवाड़ा, देलवाड़ा, कोलायत, पुष्कर झील, श्रीनाथ जी। देखो पर्यटन स्थल अलग अलग बनाए हुए हैं और इनके अंदर मैंने आपको पूछा है कि कौन सा धार्मिक पर्यटन स्थल नहीं है, धार्मिक पर्यटन स्थल नहीं है। तो हाँ ठीक है सभी का, क्योंकि देलवाड़ा के अंदर जो मैंने आपको सीधा देलवाड़ा ही लिखा है, तो देलवाड़ा के अंदर अगर अपने बात करें तो देलवाड़ा के अंदर क्या है अभी? देलवाड़ा के अंदर मंदिर है, सिरोही के अंदर स्थित है देलवाड़ा वाला। मैं यहाँ से मिटा देता हूँ फिर बताता हूँ। देलवाड़ा कहाँ है? सिरोही के अंदर। यहाँ पर देलवाड़ा के वो मंदिर है ना, वो धार्मिक स्थल के अंदर आते हैं सिरोही। कोलायत, कोलायत फिर आगे कोलायत, कोलायत से क्या संबंधित है अभी? कोलायत, कोलायत बीकानेर के अंदर है। कहाँ है? बीकानेर। कपिल मुनि आश्रम मेला नहीं लगता है क्या यहाँ पर? वो कोलायत हो गया। पुष्कर झील नहीं आता है। पुष्कर झील किस में आती है? प्राकृतिक के अंदर आती है। कौन सी में आती है? प्राकृतिक पर्यटन स्थल में आती है। पुष्कर झील किस में आती है? प्राकृतिक पर्यटन स्थल के अंदर आती है। उसके अलावा श्रीनाथ जी, श्रीनाथ जी का हो गया श्रीनाथ जी नाथ द्वारा राजसमंद, नाथ द्वारा राजसमंद। श्रीनाथ जी कहाँ है अभी? राजसमंद के अंदर है, राजसमंद, श्रीनाथ जी राजसमंद में है, ठीक है। तो पुष्कर झील नहीं आएगी। और पुष्कर झील किस में आती है? ये तो धार्मिक पर्यटन स्थल नहीं है, और तो सारे धार्मिक पर्यटन स्थल हैं, लेकिन पुष्कर झील है वो है प्राकृतिक, प्राकृतिक पर्यटक स्थल। पुष्कर झील कौन सा है अभी? प्राकृतिक पर्यटक स्थल के अंदर शामिल की गई है। राजस्थान में सर्वाधिक पर्यटन किन स्थलों को देखने के लिए आते हैं? वन्य जीव संरक्षण वाले क्षेत्र को देखने के लिए आते हैं, या फिर ऐतिहासिक स्थल देखने के लिए आते हैं, या फिर प्राकृतिक स्थल आते हैं, या फिर सांस्कृतिक स्थल आते हैं? बताओ भाई, राजस्थान में जो पर्यटन आते हैं वो सर्वाधिक किस क्षेत्र को देखने आते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा ऐतिहासिक स्थल को देखने के लिए आते हैं। ऐतिहासिक स्थल कौन कौन से होते हैं? तो ऐतिहासिक स्थल आपको पता ही है, जैसे पुरातात्विक पर्यटन स्थल की अगर बात करें पुरातात्विक, तो हनुमानगढ़ में जो कालीबंगा है, पीलीबंगा है, उदयपुर में आहड़ है, जयपुर में बैराठ है, सीकर में गणेश्वर सभ्यता है, ये ऐतिहासिक स्थल ही है। यानी पुरातात्विक स्थल हो जाए चाहे, लेकिन है तो ऐतिहासिक स्थल। उसके अलावा अगर अपने बात करें जयपुर, जयपुर एक शहर है, पिंक सिटी, किसने कहा था? The royal town of India के अंदर किसने कहा था? उसके जो पत्रकार थे, आपको कमेंट करके बताना है कि the royal town of India, जिन्होंने सबसे पहले कहा था पिंक सिटी, जयपुर के लिए किस शब्द का प्रयोग किया था? पिंक सिटी का प्रयोग किया था। उस पत्रकार का नाम क्या था?
The royal town of India उसकी पत्रिका थी, उसके अंदर किया था। तो जयपुर के अंदर आते हैं, जैसे हवा महल देखने के लिए आ गए, जंतर मंतर देखने के लिए आ गए, आमेर का किला देखने के लिए आ गए, जयगढ़ कुंभलगढ़ किला देख रहे हैं, विजय स्तंभ देख रहे हैं, सुनारगढ़ का किला, ये सारे के सारे ऐतिहासिक स्थल हैं। तो ऐतिहासिक स्थल देखने के लिए पर्यटन आते हैं। तो यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है कि पर्यटन देश का दूसरा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा अर्जित करने वाला उद्योग बन चुका है। यानी अगर हमें पूछ ले कि देश का सबसे बड़ा दूसरा पर्यटन देश नहीं, सॉरी, अगर हमें पूछ ले कि देश का दूसरे सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा अर्जित करने वाला उद्योग कौन सा है, तो वो कौन सा है? पर्यटन है। यानी देश के अंदर, अपने देश के अंदर अगर विदेशी मुद्रा सारों ज़्यादा आन लाग रही है तो वह दूसरे क्षेत्र पर आवे। कौन से क्षेत्र में आने रही है? पर्यटन क्षेत्र में। क्योंकि ये जो जहाँ से भी आते हैं ये विदेशी देखने के लिए, उनको जो देखते हैं तो यहाँ पर टिकट लगती है, तो टिकट के माध्यम से विदेशी मुद्रा हमें अर्जित होती है। तो सर्वाधिक जो पर्यटन आते हैं वो ऐतिहासिक ऐतिहासिक स्थल देखने के लिए आते हैं और पर्यटन देश का दूसरा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा अर्जित करने वाला उद्योग बन चुका है। बहुत ही महत्वपूर्ण बात ही है। उसके बाद सुमेलित करो, शिव निवास पैलेस होटल कहाँ है, राजमहल पैलेस होटल कहाँ है, भंवर निवास होटल कहाँ है, कोठारिया होटल पैलेस कहाँ है। मैं यहाँ से आपको इतना बता देता हूँ कि ये जितने भी होटल हैं वो सारे के सारे पर्यटकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से बनाए गए हैं, क्योंकि पर्यटन यहाँ पर आकर रुक सकती है इन होटलों में, अपना खाना या फिर रुकना विश्राम करना इन होटलों के अंदर करते हैं। तो सुमेलित करना है आपको कि शिव निवास पैलेस कहाँ है, राजमहल कहाँ है, भंवर निवास कहाँ है और कोठारिया होटल पैलेस कहाँ पर है। करो भाई सुमेलित। देखो राजमहल से संबंधित आप ये मत सोच लेना जैसे राजमहल की क्रांति, जैसे जगमाल को गद्दी पर हटाया था तो राजमहल की क्रांति तो बिठाया किसको था? महाराणा प्रताप को। तो महाराणा प्रताप कहाँ से थे? उदयपुर से थे। तो खड़े उदयपुर ना कर दियो, इसीलिए तो मैंने ये प्रश्न दिया आपको। देखो शिव निवास पैलेस होटल है वो कहाँ पर है? उदयपुर में ही है। राजमहल पैलेस होटल है वो कहाँ है? जयपुर के अंदर है। भंवर निवास होटल कहाँ है? ये है बीकानेर के अंदर है। कोठारिया होटल पैलेस कहाँ है? ये है राजसमंद के अंदर। तो देख लियो, एक तीन चार दो, एक तीन चार दो, इसका कौन सा उत्तर सही होगा? वह उत्तर सही होगा। <coughs> अब देखो यहाँ से आपको ये होटल भी याद रखने पड़ेंगे सारे के सारे, और इन्हीं होटलों की मैं पीडीएफ भी आपको या फिर पेज पर लिखकर मैं आपको सारा के सारे जितने भी होटल हैं वो मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो इनसे संबंधित और क्या याद रखना है, तो एक चीज़ आप नोट लगा कर लिख लो यहाँ से, कौन सी चीज़ लिखनी है यहाँ से लिखना है कि अगर हमें पूछ ले हेरिटेज होटल, भारत का प्रथम हेरिटेज होटल, भारत का प्रथम हेरिटेज होटल कौन सा है? भारत का प्रथम, नोट लगाकर लिख लेना सभी, भारत का जो प्रथम हेरिटेज होटल है वो अजीत भवन है। कहाँ पर है? जोधपुर के अंदर। अजीत भवन, अजीत भवन कहाँ है? जोधपुर के अंदर। भारत का सबसे बड़ा, अगर हमें पूछ ले कि भारत का, सॉरी, भारत का प्रथम हेरिटेज होटल जो कहाँ पर चालू किया गया था, कौन सा है, तो वो होगा अजीत भवन। अजीत भवन कहाँ है? जोधपुर के अंदर। और अजीत सिंह नाम से एक राजा भी हुए थे जिनको कान का कच्चा बादशाह गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने कहा था, ठीक है, जिनकी रक्षा की जिम्मेदारी दुर्गादास राठौड़ ने संभाली थी। दुर्गादास राठौड़ को राजस्थान का अणबिंदिया मोती कहा जाता है, तो उन्हीं से संबंधित बात है ये। अगर हमें पूछ ले कि भारत का प्रथम हेरिटेज होटल है तो वो कहाँ पर है, वो है जोधपुर के अंदर अजीत भवन है। अगर हमें पूछ ले कि हेरिटेज होटल की शुरुआत कब की गई थी, भारत सरकार ने हेरिटेज होटल की शुरुआत की थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब की थी? भारत में हेरिटेज होटल की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी, जिसमें से 50 वर्ष पुराने जो होटल थे उनको शामिल किया गया था, यानी जो 50 वर्षों से प्राचीन पुराने होटलों को शामिल किया गया था, जैसे कोई खास जगह मिली हो। तो भारत का प्रथम हेरिटेज होटल है वो अजीत भवन है, जोधपुर है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था ये, वो मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर। चलते हैं आगे वाले क्वेश्चन पर। महाराणा सांगा का स्मारक कहाँ बना हुआ है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, महाराणा सांगा का स्मारक कहाँ बना हुआ है? ऐतिहासिक स्मारक है महाराणा सांगा का। वही सांगा जिसने पाती परवन प्रथा के तहत सभी राजपूतों को इकट्ठे किए थे। पाती परवन प्रथा के तहत सभी राजपूतों को एक झंडे के नीचे लेकर आए थे। वही सांगा की मैं बात कर रहा हूँ जिन्होंने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराया था, उसी महाराणा सांगा की बात कर रहा हूँ। और दूसरे युद्ध में बयाना का युद्ध तो जीता था बाबर की सेना से, लेकिन खानवा के युद्ध में ये हार गए थे। वही महाराणा सांगा। तो महाराणा सांगा का स्मारक कहाँ बना हुआ है? तो महाराणा सांगा का जो स्मारक है वो बना हुआ है दौसा के अंदर। मांडलगढ़ में तो क्या है, महाराणा सांगा की छतरी है। मांडलगढ़ में क्या है, महाराणा सांगा की छतरी है। किसने बनवाई थी? अशोक परमार ने बनवाई थी। किसने बनाई थी? अशोक परमार। महाराणा सांगा की छतरी किसने बनाई थी? अशोक परमार ने बनाई थी। कहाँ बनाई थी? मांडलगढ़ के अंदर। उसके बाद बी ऑप्शन है कालपी। देखो कालपी के अंदर महाराणा सांगा जब जा रहे थे मेदिनी राय की सहायता करने के लिए, तो कालपी में महाराणा सांगा को दो गुट बंट गए थे, एक तो युद्ध करना चाहता था और एक नहीं करना चाहता था। जो नहीं करना चाहता था उसने क्या किया, कालपी के अंदर महाराणा सांगा को जहर दे दिया। उसके बाद कालपी के अंदर जहर दे दिया। उसके बाद इरिच गांव में इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। और उसके बाद इनको कहाँ लाया गया, बसवा दौसा के अंदर लाया गया। और बसवा दौसा के अंदर ही महाराणा सांगा का क्या बना हुआ है, स्मारक बना हुआ है। और पृथ्वीराज कछवाहा ने बताते हैं उन्हीं ने बनाया था। लेकिन यहाँ पर असत्य कथन ये है कि पृथ्वीराज कछवाहा की बताते हैं, कोई तो ऐसी कहते हैं इतिहासकार कि पृथ्वीराज कछवाहा खानवा के युद्ध में मारा गया था। तो पृथ्वीराज कछवाहा ने बनाया था, ये काफ़ी किताबों के अंदर लिखा भी हुआ है। तो महाराणा सांगा का जो स्मारक है वो बसवा दौसा के अंदर है। साथियों शेयर करते रहो वीडियो को, कैसा लग रहा है ये भी आप कमेंट कर कर जरूर बताया करो। ऐसी वीडियो देखकर मत जाया करो, कुछ न कुछ बताया करो ताकि मुझे भी हौसला रहे। मैं कल आपके लिए बहुत ही और महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आऊँ। ये पटवारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पटवारी और राजस्थान पुलिस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ से हर बार आप देख लेना एग्जाम उठाकर, पर्यटन से संबंधित एक प्रश्न पक्का आता है एग्जाम में, एक या दो प्रश्न। तो मैं यहाँ पर इसीलिए तो आपको ये टॉपिक क्लियर करवा रहा हूँ मात्र 20 या 25 प्रश्नों के अंदर। तो आप वीडियो को पूरा देखा करो और शेयर भी किया करो। जिस क्षेत्र में आप जुड़े हो वहाँ से आप ज़्यादा नहीं, प्रत्येक आपके साथ जो विद्यार्थी है उनको दिखाओ, उनको भी जोड़ो, नोट्स भेजते रहो। मैं आपके यहाँ पर नोट्स दिखाता रहूँगा। सभी अपना एक परिवार बना रहे हैं, बना रहे हैं यहाँ पर हम। तो आगे वाला क्वेश्चन बोलो बोल के बीच का राजस्थान में किस समिति के आधार पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा मिला था? वाह क्या प्रश्न है कि राजस्थान में किस समिति के आधार पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा मिला था, वो आपको समिति बतानी है। मोहम्मद यूनुस समिति, जाकिर हुसैन समिति, पर्यटन विभाग समिति, शिव सिंह समिति। देखो जाकिर हुसैन समिति, पर्यटन विभाग समिति, ऐसी मत सोचना कि पर्यटन विभाग ने उद्योग को दर्जा पर्यटन विभाग समिति से ही मिला है, नहीं, पर्यटन विभाग को उद्योग का दर्जा मिला है मोहम्मद यूनुस समिति से मिला है। कौन सी समिति से मिला है? मोहम्मद यूनुस, यूनुस समिति नू होगा ये, यूनुस लिखा गया, मोहम्मद यूनुस समिति से यहाँ पर जो राजस्थान का जो पर्यटन उद्योग को दर्जा मिला है वो मोहम्मद यूनुस समिति के तहत मिला है। देखो राजस्थान देश का पहला राज्य है, राजस्थान देश का पहला राज्य है जिसने मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश पर 4 मार्च, कब की बात है, 4 मार्च उन्नीस सौ नवासी को, उन्नीस सौ नवासी में पर्यटन को उद्योग का दर्जा दिया था। पर्यटन को किसका दर्जा दिया था? उद्योग का। ये भारत का प्रथम राज्य है, ठीक है, राजस्थान, जिसने 4 मार्च उन्नीस सौ नवासी को पर्यटन को किसका दर्जा दिया था? उद्योग का दर्जा दिया था। ये ज्योग्राफी के अंदर भी इसे पढ़ सकते हैं, राज इतिहास के अंदर भी इस टॉपिक को हम पढ़ सकते हैं। तो किस समिति के आधार पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा दिया गया था? तो वो दिया गया था मोहम्मद यूनुस समिति के आधार पर। कब दिया गया था? 4 मार्च उन्नीस सौ नवासी को दिया गया था। और ये करने वाला देश का प्रथम राज्य है अपना राजस्थान, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। उसके बाद अगर हमें और भी पूछ ले कि पर्यटन को जन उद्योग के रूप में स्थापित करने के उद्देश्य से राज्य पर्यटन नीति की घोषणा 27 सितंबर 2001 को की गई थी। जन उद्योग यानी जन उद्योग को सम्मिलित करने के लिए, पर्यटन को किसमें सम्मिलित करने के लिए, जन उद्योग के रूप में स्थापित करने के उद्देश्य से 27 सितंबर 2001 को एक नीति की घोषणा की गई थी। उसके अलावा अगर हमें पूछ ले कि देश में पर्यटन नीति की घोषणा कब की गई थी, तो देश में पर्यटन नीति की घोषणा की गई थी 23 अक्टूबर 2002 में। और राजस्थान में कब की गई थी? राजस्थान में की गई थी 27 सितंबर 2001 में और देश में की गई थी 23 अक्टूबर 2002 के अंदर। ये लिखते रहो आप साथ में, जैसे देख रहे हो आप, या तो इनको लिखो या फिर दोबारा इनको लिख लेना। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है वो सारा, इनसे संबंधित एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा आपका। यहाँ पर जितनी मैं बातें बोल रहा हूँ उनको भी रिकॉर्ड कर लो, चाहे उसको सुन लेना बाद में, फिर लिख लेना आराम से। तो यहाँ से जो पर्यटन उद्योग है या पर्यटन स्थल है उनसे संबंधित सारे कॉन्सेप्ट आपके यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। और राजस्थान के अंदर अगर बात करें कि भाई नई पर्यटन नीति की घोषणा कब की गई थी, तो वो की गई थी 2007 में। लेकिन देश के अंदर देश का पहला राज्य है राजस्थान, और मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश के ऊपर 4 मार्च उन्नीस सौ उन्यासी को पर्यटन को क्या मिला था, उद्योग का दर्जा मिला था। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। पर्यटन विभाग द्वारा हाथी महोत्सव कहाँ बनाया जाता है? क्या प्रश्न है। क्योंकि मैंने बताया था, पहले भी बता चुका हूँ कि पर्यटन विभाग के द्वारा ही ये जितने भी महोत्सव है वो पर्यटन विभाग के द्वारा ही मनाए जाते हैं। तो पर्यटन विभाग के द्वारा हाथी महोत्सव कोटा में है या जयपुर में है या बीकानेर में है या फिर जैसलमेर के अंदर है, बताओ भाई। हाथी महोत्सव अगर अपने बात करें ऊंट महोत्सव की, तो ऊंट महोत्सव कहाँ का प्रसिद्ध है? बीकानेर का। ऊंट महोत्सव, ऊंट महोत्सव है वो है बीकानेर का। कब आयोजित किया जाता है? ये किया जाता है जनवरी में आयोजित किया जाता है। कब किया जाता है? जनवरी में। ऊंट महोत्सव कहाँ का हो गया? बीकानेर का हो गया। उसके बाद अगर हमें पूछ ले कि हाथी महोत्सव, जो प्रश्न में पूछा गया कि हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो हाथी महोत्सव मनाया जाता है जयपुर के अंदर। कहाँ मनाया जाता है? इसका 2 नंबर आंसर सही होगा। शाबाश, सभी के सही उत्तर आ रहे हैं। तो 2 नंबर उत्तर इसका सही होगा, जयपुर के अंदर मनाया जाता है हाथी महोत्सव। और इसे कब आयोजित किया जाता है? तो इसे किया जाता है मार्च में। कब आयोजित किया जाता है? मार्च के अंदर। जयपुर महोत्सव नहीं, हाथी महोत्सव है वो जयपुर के अंदर मनाया जाता है। जयपुर के अंदर मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है? तो मार्च के अंदर मनाया जाता है। ऊंट महोत्सव कहाँ का है? बीकानेर का है। मरु महोत्सव कहाँ का है? जैसलमेर का है। मरु महोत्सव, मरु महोत्सव कहाँ का है भाई? जैसलमेर का है। ऊंट महोत्सव बीकानेर का है। हाथी महोत्सव जयपुर का है। ये सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी आप लिख लेना। हो गए क्लियर सारे के सारे? चलें आगे वाले क्वेश्चन पर, जल्दी से बताओ, हाँ करो सभी, फिर चलते हैं अगले वाले क्वेश्चन पर। उसके अलावा महोत्सव मैंने आपको बता दिए हैं, बूंदी महोत्सव हो गया, बूंदी के अंदर हो गया, सर्द महोत्सव माउंट आबू सिरोही के अंदर मनाए जाते हैं, ग्रीष्म महोत्सव जयपुर का भी है, माउंट आबू सिरोही का भी है, तीज की सवारी जो महोत्सव होता है वो भी जयपुर का है, पुष्कर मेला पुष्कर के अंदर लगता है, पतंग महोत्सव भी कहाँ का है? जयपुर का है। ये सारे बता दिए, ये महोत्सव आगे। चलो ठीक है, चलते हैं आगे वाले क्वेश्चन पर। कोलवी की गुफा कहाँ स्थित है? कोलवी की गुफा कहाँ स्थित है ये बताना है अब आपको। बताओ भाई, कोटा के अंदर है या फिर बूंदी में है या झालावाड़ में या राजसमंद में? गुरुजी मायरा की गुफा को तो नाम सुनियो, वो भी प्रश्न दे देवांगा आगा आओगे, मायरा की गुफा भी आओगे। अब कोलवी गुफा कठा गई? कोलवी की भी गुफा है। देखो कोलवी की गुफा है, इन्हीं से संबंधित मैं आपको बता देता हूँ। कोलवी की गुफा कहाँ पर है बताओ भाई? कोटा, बूंदी, झालावाड़, राजसमंद। गुरुजी बारह और दे देता सागी के जो हाड़ौतियार क्षेत्र आ जाता। राजसमंद में नहीं है, कोटा में नहीं है, बूंदी में नहीं है, कोलवी की गुफा है झालावाड़ के अंदर। कहाँ पर है अभी? झालावाड़ के अंदर है। मायरा की गुफा है, वो भी इसका क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, इसी वीडियो के अंदर आ जाएगा आगे। तो कोलवी की गुफा कहाँ पर होगी? झालावाड़ में होगी। झालावाड़ में स्थित कौन सी कस्बे में? डंग कस्बे में। डंग, डंग कस्बे में। ये एक डांग क्षेत्र है। डांग क्षेत्र कौन सा है? डांग की रानी करौली। डांग की रानी किसे कहा जाता है? करौली को कहा जाता है। डांग की रानी किसे कहा जाता है? करौली को। और ये कोलवी की गुफा कहाँ है? ये ऐतिहासिक स्थल है, राजस्थान की ऐतिहासिक स्थल है, ठीक है, ध्यान रखना इसे। तो कोलवी की गुफा कहाँ स्थित है? तो कोलवी की गुफा होगी झालावाड़ में। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? कोलवी की जो गुफा है वो बौद्ध विहारों के लिए प्रसिद्ध है, बौद्ध विहारों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है भाई? बौद्ध विहारों के लिए प्रसिद्ध है। कौन सी गुफा? कोलवी की गुफा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आ गयो इधर जिक्र करियो आप मायरा की गुफा, तो मायरा की गुफा आ गई अभी, देख लेना आप सारे। मायरा मेवाड़ की विरासतों में शुमार मायरा की गुफा कहाँ स्थित है? झाड़ो, झाड़ोल, ऋषभदेव, आहड़ और गोगुंदा। बताओ भाई मायरा की गुफा कहाँ स्थित है? मैं बताता हूँ आपको। मायरा की गुफा है वो देखो, ऑप्शन ये है, झाड़ोल नहीं होगा, ऋषभदेव नहीं होगा, आहड़ नहीं होगा, कौन सा होगा? गोगुंदा। क्योंकि गोगुंदा का संबंध किससे रहा है? महाराणा प्रताप से। और अगर हमें पूछ ले कि महाराणा प्रताप का शस्त्रागार किसे कहा जाता है, महाराणा प्रताप का, अगर महाराणा प्रताप का जो शस्त्रागार था वो कौन सी गुफा थी? मायरा की गुफा थी। और उस उधर अगर हमें पूछ ले कि मुगलों का शस्त्रागार कौन सा था, तो मुगलों का शस्त्रागार आपको पता ही होगा कौन सा था भाई, बताओ जल्दी से। मुगलों का शस्त्रागार जिसे अकबर का दौलत खाना भी कहा जाता था, मैगजीन का किला, ठीक है, अकबर का दौलत खाना भी जिसे कहा जाता था, वो वहाँ पर सारा का सारा शस्त्रागार अजमेर के मैगजीन दुर्ग के अंदर मुगलों का था, ठीक है, जिसकी जब सेना लेकर आया था तो मानसिंह, तो उसने अभ्यास भी करवाए थे जो पहाड़ियों के अंदर अपनी सेना का, हल्दी घाटी के युद्ध की मैं बात कर रहा हूँ। तो मायरा की गुफा है वो किससे संबंधित है? महाराणा प्रताप से संबंधित है। तो महाराणा प्रताप से संबंधित है तो मा-, मायरा की गुफा है कहाँ पर? तो मायरा की गुफा है वो कहाँ पर है अभी? गोगुंदा के अंदर है, उदयपुर के अंदर, ठीक है। और हल्दी घाटी युद्ध के समय महाराणा प्रताप का जो मुख्य नियंत्रण केंद्र था तो वो था केलवाड़ा। कौन सा था? केलवाड़ा। मुख्य नियंत्रण केंद्र था वो था केलवाड़ा। ये कुछ एक नाम याद रखने पड़ेंगे, जैसे कोल्यारी। कोल्यारी का संबंध किससे है? कोल्यारी का संबंध इसलिए क्योंकि कोल्यारी के अंदर महाराणा प्रताप आए थे। यहाँ पर कोल्यारी के अंदर कौन आए थे? महाराणा प्रताप आए थे। जब हल्दी घाटी युद्ध के बाद वापिस आए थे महाराणा प्रताप तो कहाँ पर आए थे? सबसे पहले कोल्यारी गांव के अंदर आए थे। तो मायरा की गुफा कहाँ होगी? गोगुंदा के अंदर होगी। और मैं हल्दी घाटी युद्ध के समय की बात कर रहा हूँ तो वहाँ पर मायरा की गुफा का संबंध आता है। जब अपने महाराणा प्रताप पढ़ते हैं तो महाराणा प्रताप का शस्त्रागार था मायरा की गुफा। यहाँ पर अपने सारे हथियार रखते थे महाराणा प्रताप। हल्दी घाटी के युद्ध जिस <clears throat> महाराणा प्रताप जिसको हल्दी घाटी का शेर भी कहा जाता है, कर्नल जेम्स टोड ने जिसे मेवाड़ का केसरी कहा है। हल्दी घाटी के युद्ध की अगर बात करें तो जिसे बनास का युद्ध भी कहा जाता है, हाथियों का युद्ध कहा जाता है। कर्नल जेम्स टोड ने उसे क्या कहा है? कर्नल जेम्स टोड ने हल्दी घाटी के युद्ध को मेवाड़ का क्या कहा है? थर्मोपली कहा है। मेवाड़ का थर्मोपली। हल्दी घाटी के युद्ध को क्या कहा है? मेवाड़ का थर्मोपली। किसे कहा है? हल्दी घाटी के युद्ध को, ठीक है। उसके बाद अगर हमें और पूछ ले कि और कुछ इतिहासकारों ने क्या कहा है, तो और अगर इतिहासकारों की बात करें तो अबुल फजल ने इसे खमखोर का युद्ध कहा है। क्या कहा है? खमखोर का युद्ध। अबुल फजल ने इसको क्या कहा है? खमखोर का युद्ध कहा जाता है। और आपको ये बताना है अबुल फजल की हत्या किसने की थी? अबुल फजल की हत्या किसने की थी? फजल की हत्या किसने की थी? और उसके अलावा बदायूनी ने इसे गोगुंदा का युद्ध कहा है। क्या कहा है? गोगुंदा का युद्ध। आज जिस विद्यार्थी ने नोट्स भेजे हैं वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उसके बाद कौन सा ऐतिहासिक दुर्ग आमेर की ओर झांकता दिखाई देता है? जो तो प्रश्न कभी सुने ही को नहीं हो, अब सुन लियो। देखो कौन सा ऐतिहासिक दुर्ग आमेर की ओर झांकता दिखाई देता है? जयगढ़ है, नाहरगढ़ है, या चौमू है, या फिर नायला दुर्ग है? सारे जयपुर के अंदर स्थित है। अगर मैं बात करूं, देखो अगर हमें पूछ ले कि कौन सा दुर्ग आमेर की ओर झांकता हुआ दिखाई देता है तो वो दुर्ग होगा कौन सा होगा? जयगढ़ दुर्ग होगा। कौन सा दुर्ग होगा? जयगढ़ दुर्ग। अगर हमें पूछ ले कि जयपुर की ओर झांकता दुर्ग कौन सा है तो वो कौन सा होगा? नाहरगढ़ दुर्ग होगा। कौन सा दुर्ग होगा भाई? नाहरगढ़ दुर्ग। ये आप याद रख लेना यहाँ से, ठीक है, क्योंकि इन्हीं से संबंधित कुछ बार एग्जाम में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो देखो अगर हमें पूछ ले कि आमेर की ओर झांकता हुआ जो दिखाई देता है तो वो कौन सा दुर्ग होगा? जयगढ़ दुर्ग होगा। और अगर हमें पूछ ले जयपुर की ओर झांकता हुआ कौन सा है तो वो होगा नाहरगढ़ किला होगा। उनसे संबंधित मैं आपको बात बता देता हूँ। जो जयगढ़ किला इसे रहस्यमय किला भी कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर तीन प्रवेश द्वार है, डूंगर पुल है, अवनी पोल है, भैरव पोल है। लेकिन ये दुर्ग कुछ खास प्रसिद्ध है ज्योग्राफी की दृष्टि से, भूगोल की दृष्टि से, क्योंकि यह दुर्ग है वो टांकों और सुरंगों के लिए प्रसिद्ध है। <coughs> गुरु जी टांका कौन सा है? टांको एक कुंड को जैसो है, जिसके अंदर की एक रापा वर्षा जल एकत्रित कौन करा के बिन उसे क्या कहते हैं? टांका कहते हैं। तो जयगढ़ दुर्ग है वो टांके की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और बताते हैं यहाँ पर राजस्थान का सबसे बड़ा टांका स्थित है इसी दुर्ग के अंदर, अंडरग्राउंड है वो। राजस्थान का सबसे बड़ा टांका है वो जयगढ़ दुर्ग के अंदर है, जिसकी लंबाई कितनी है? एक सौ पचपन फीट, एक सौ पचपन फीट नोट कर लो इन्हें भी। जिसकी लंबाई एक सौ पचपन फीट है, चौड़ाई एक सौ अड़तीस फीट है, चौड़ाई कितनी है भाई? एक सौ अड़तीस फीट है, ठीक है। उसके अलावा जिसकी गहराई चालीस फीट है। और राजस्थान के अंदर जो सबसे बड़ा टांका है वो कौन से दुर्ग के अंदर है? जयगढ़ दुर्ग के अंदर है, जिसको आमेर की ओर झांकता हुआ दुर्ग भी कहते हैं। जयपुर की ओर झांकता हुआ दुर्ग नाहरगढ़ है। चौमू दुर्ग कहाँ है भी? चौमू दुर्ग जयपुर के अंदर है। <clears throat> जयपुर के अंदर जो स्थल दुर्गों की श्रेणी के अंदर आता है, जिसका निर्माण करण सिंह ने प्रारंभ, प्रारंभ करवाया था और पूर्ण रघुनाथ ने करवाया था। मैं उस चौमू दुर्ग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और नायला दुर्ग जिसका निर्माण जयपुर के अंदर ही है, जिसका निर्माण अठारह सौ बहत्तर में पीलवा के फतेह सिंह चंपावत ने करवाया था। पीलवा कटा पड़ा है? पीलवा पड़ा है जोधपुर के अंदर। पीलवा के फतेह सिंह ने करवाया था। कौन से दुर्ग का निर्माण करवाया था? नायला दुर्ग का निर्माण करवाया था। अब क्वेश्चन आ गया, सोलह खंभों की छतरी कहाँ स्थित है? ये भी ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। कौन सी छतरी? सोलह खंभों की छतरी। देखो सोलह खंभों की छतरी नागौर, मांडलगढ़, अलवर, बूंदी। बताओ भाई, मांडलगढ़ में तो है आठ खंभों की छतरी। मांडलगढ़ भीलवाड़ा में कितने खंभों की छतरी है? आठ खंभों की छतरी है। किसकी है? महाराणा सांगा की है। किसकी है भाई? जिसकी सांगा की हम पीछे बात करके गए थे ना, मांडलगढ़ में आठ खंभों की छतरी है महाराणा सांगा की। उसके बाद अगर हमें पूछ ले अलवर के अंदर किसकी छतरी है, बताओ भी अलवर में किसकी छतरी है? अलवर के अंदर है मूसी महारानी की छतरी है। कितने खंभों की? अस्सी खंभों की। अस्सी खंभों की छतरी, अस्सी खंभों की छतरी है अलवर में, जिसको कहा जाता है मूसी महारानी की छतरी, मूसी महारानी की छतरी, छतरी, ठीक है। उसके बाद बूंदी के अंदर अगर हमें पूछ ले तो बूंदी के अंदर है चौरासी खंभों की छतरी। कितने खंभों की छतरी है? चौरासी खंभों की छतरी, चौरासी खंभों की छतरी। आ है कि नहीं गुरुजी चौरासी खंभों की छतरी? आ तो सुनियो, याद रख लियो, बूंदी कै रुपये किलो है? चौरासी रुपये किलो है। बूंदी कै रुपये किलो है अभी? चौरासी रुपये किलो है। तो जो चौरासी खंभों की छतरी है वो कहाँ है? बूंदी के अंदर है। तो इस छतरी का निर्माण राव अनिरुद्ध ने दाभाई देवी की स्मृति में सोलह सौ इकतीस में राव शत्रु साल ने करवाया था।
अनिरुद्ध सिंह की एक पत्नी थी जिसका नाम क्या था? धाभाई देवी। क्या नाम था भाई? धाभाई देवी। तो उसकी याद में 1631 में किसने करवाया था? शत्रु सिंह ने करवाया था। किसने करवाया था? शत्रु सिंह ने करवाया था, ध्यान रखना इसे। तो नागौर दुर्ग के अंदर बनी हुई है 16 खंभों की छतरी। किसकी है? ये है अमर सिंह राठौड़ की, जिसको कटार का धनी कहा जाता है, जिसके घोड़े का नाम बादल था, ठीक है, जो औरंग जो आगरा के किले से कूदा था, ठीक है। ये अमर सिंह की छतरी है, नागौर दुर्ग के अंदर 16 खंभों की छतरी है। तो ये यहाँ से छतरियाँ याद करवा दी। 8 खंभों की छतरी बांडोली उदयपुर के अंदर है महाराणा प्रताप की, और 8 खंभों की छतरी सरिस्का अलवर के अंदर है। 8 खंभों की छतरी महाराणा सांगा की है। 12 खंभों की छतरी उड़न्ना राजकुमार की है। 16 खंभों की छतरी किसकी है? अमर सिंह की है, जिसके हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। सो 12 खंभों की कौन सी है? उड़न्ना राजकुमार पृथ्वीराज सिसोदिया कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर है, जिसकी छतरी बनी हुई है। तो वीडियो बताना भी दोस्तों कैसा बना। ये आज जिन विद्यार्थी ने आज हमें नोट्स भेजे थे तो वो हैं, देख लो आज राजस्थान के प्रमुख साहित्य एवं साहित्यिक सोनाल शेखावत हनुमानगढ़ से हैं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छी तैयारी कर रही है ये लड़की है। 12वीं के अंदर बता रहे हैं, ये कह रहे हैं कि मैं 12वीं के अभी एग्जाम ही दे रही हूँ। तो इन्होंने बहुत काफ़ी नोट्स भेजे हैं, तो मैंने कुछ जिनके नोट्स हैं वो टेलीग्राम पर डाल दिए, Gk Gajanand वर्मा अपना जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर। देखो कितनी खुशी बढ़िया बात है कि 12वीं के पेपर ही दे रहे हैं अभी तक ये, और इन्होंने अभी तो लॉकडाउन के कारण वो एक दो पेपर शायद इनके नहीं हुए हैं, फिर भी इन्होंने देखो कितनी बढ़िया तरीके से पढ़ाई तैयारी कर रखी है। पृथ्वीराज रासो के लेखक चंद्र बरदाई है, खुमान रासो दलपत विजय ने, विरुद्ध छतरी दुर्कवि दुरसा आडा ने, बीकानेर रा राठौड़ा री ख्यात दयालदास खिच्ची, संगत रासो गिरधर, हमीर रासो जोधराज, पृथ्वी राज विजय जयानक, यानी पृथ्वीराज विजय जय से याद रख लेना जयानक, ठीक है। हमीर रासो जोधराज, ढोला मारू रा दुआ कवि कलोल। बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से इन्होंने लिखे हैं, अच्छी भी राइटिंग है इनकी, तो आप भी हमें भेज सकते हैं। जैसे आईने अकबरी एवं अकबरनामा अबुल फजल तुझके बाबरी बाबर हैं, राजपुताने का इतिहास पंडित गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने, प्राचीन लिपि माला पंडित गौरीशंकर हीराचंद ओझा जो रोहिड़ा गांव सिरोही के थे, कुवतल्य माला उद्योतन सूरी ने, बांकीदास री ख्यात बांकी बांकीदास ने लिखी है, बिहारी सतसई जो जय सिंह के दरबार में थे महाकवि बिहारी जी ने कहा जाता है। बहुत अच्छी भी मेहनत कर रहे हैं, जो भी हनुमानगढ़ से ये आज मेरे साथ जुड़े भी हुए हैं, हनुमानगढ़ से इनके साथ और भी जुड़े हुए हैं, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। इसके अलावा इन्होंने ये यहाँ पर सारे के सारे भेजे हैं, आप इन्हें देख लेना, बाद में लिख लेना। और इनसे संबंधित जितने भी ये सारे नोट्स हैं वो मैंने टेलीग्राम पर डाल दिए हैं। और इसके अलावा ये पूरे के पूरे इन्होंने राजस्थान के प्रमुख साहित्यकार भेजे हैं, तो ये भी मैंने टेलीग्राम पर डाल दिए हैं। जैसे चंद्रबरदाई कौन थे, चारण कवि थे, पृथ्वीराज चौहान के अभिन्न मित्र थे, राज राजकवि थे, उनके द्वारा रचित हिंदी में साहित्य महाकाव्य पृथ्वीराज रासो, ये सारे के सारे मैंने टेलीग्राम पर डाल दिए हैं। बहुत बढ़िया भी ये जो तैयारी कर रही हैं, इन्होंने मुझे नोट्स भेजे हैं आज और बताया कि ये 12वीं के ही पेपर दे रही हैं अभी तक। तो सबसे खुशी की बात तो ये हुई कि ये 12वीं के अंदर ही है और अभी इतनी तैयारी कर रही है, ठीक है।
तो दोस्तों कैसे लगा वीडियो, वो आप उधर क्लास ज्वाइन करिए, अंशु जी वाली अभी क्लास आने वाली है नौ बजे, तो अभी उसे ज्वाइन करिए आप। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। जो प्रश्न मैंने पूछे हैं वो आप कमेंट के अंदर ज़रूर ज़रूर बताएं सभी के सभी। तो दोस्तों मिलते हैं कल फिर अगले वीडियो में नए जोश, नई आशा और नई उम्मीद के साथ। शेयर करना मत भूलना। जय हिंद, जय Bharat, good night, sweet dream.